नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आशा करती हूँ आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे। आज मैं आम और कटहल का टेस्टी अचार की रेसिपी लेकर आई हूँ। इस समय कटहल का सीज़न चल रहा है, आम भी हमारे मार्केट में अच्छे से मिल रहे हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कटहल और आम का बहुत ही टेस्टी सा अचार बनाने का तरीका। तो मेरे वीडियो में बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो यहाँ पर मैंने कटहल को इतने छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है। ये आधा किलो कटहल है और मैंने दो बड़े साइज़ के आम को ऐसे ग्रेट करके ले लिया है। आम की जगह आप वाइट विनेगर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आम का सीज़न है तो आम ही यूज़ करिएगा। तो आप चलते हैं हम कटहल को बॉयल करने के लिए। कटहल को बॉयल करने के लिए एक स्टीमर ले लीजिएगा, जो आपके घर में आसानी से अवेलेबल होता है। तो इस स्टीमर में मैं कटहल को डाल दूँगी। नीचे आप एक पतीले में पानी रख लीजिए। पतीले में पानी एक गिलास से ज़्यादा मत रखिएगा। आज मैं आधा किलो कटहल का अचार बनाने वाली हूँ तो इसी के हिसाब से सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगी। तो हम इसको चलते हैं बॉयल करने के लिए रखते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है और पतीले का पानी गैस पे रख देंगे। जब पानी थोड़ा गर्म हो जाएगा तो उस पर हम कटहल वाला स्टीमर रखेंगे। अब इसको हम सात मिनट के लिए गैस पे रखेंगे, ढक के पकाएंगे।
सात मिनट हो गया है, अब हम इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे टूथपिक की मदद से चेक कर रही हूँ। आप स्पून या नाइफ़ की मदद से भी चेक कर सकते हैं। ये बहुत अच्छे से पक गया है। अब इसको नीचे उतार के ठंडा करने के लिए रख देना है। तो यहाँ पर ये ठंडा हो गया है, मैंने इसे थाली में निकाल लिया है। अब इसमें मैं अपना ग्रेट किया हुआ आम रखूँगी। आधा किलो कटहल में दो बड़े साइज़ का आम मैंने लिया है। अगर आपको ज़्यादा खट्टा करना हो तो आधा के जी आप आम ले सकते हैं। यहाँ पर मैं इसमें एक बड़ा चम्मच हल्दी मिक्स करूँगी और आधा चम्मच मैं इसमें नमक डालूँगी। नमक मुझे बाद में भी ऐड करना है, इसलिए पहले मैं आधा चम्मच ही नमक डालूँगी। तो यहाँ पर आधा चम्मच नमक मैंने ले लिया है और आधा चम्मच इसमें हींग ऐड करना है। उसके बाद इसे हाथ की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेना है। एकदम बढ़िया अच्छे से मिक्स करिए ताकि हर जगह नमक, हल्दी और हींग पहुँच जाए। उसके बाद एक घंटे के लिए ढक के रख देना है ताकि सारे मसाले अंदर से भिन जाएं। उसके बाद इसको हम अब धूप में ले चलेंगे सुखाने के लिए। एक बार और हाथ से मिक्स कर लेना है और आप धूप में भी सुखा सकते हैं, फ़ैन के नीचे भी इसे रख सकते हैं। तो हमारे यहाँ धूप अच्छा आता है छत पे, तो हम इसे धूप में सुखाएंगे। इसको ले मैंने यहाँ पर थाली में सुखाया है, आप कपड़े पे भी डाल सकते हैं। इसे पाँच से छः घंटे सुखाना होता है। यहाँ पर हम अचार का मसाला बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच भर के धनिया लिया है, एक चम्मच सौंफ, दो चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच मैंने मेथी दाना लिया है, पंद्रह से बीस काली मिर्च, और यहाँ पर मैंने आधा चम्मच हींग और लिया है। हींग ज़्यादा पड़ता है अचार में, और ये मैंने कलौंजी ले लिया है। छः मैंने लाल मिर्च लिया है। इसके बाद हम दो तरह का नमक भी लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच सफ़ेद नमक लिया है और आधा चम्मच काला नमक लिया है। इसके बाद हम अब चलते हैं मसाले को भूनने के प्रोसेस पे। तो यहाँ पर सिम, कश्मीरी लाल मिर्च को निकाल के अलग कर लेना है, हींग और कलौंजी को उसको हम खड़ा डालेंगे और इन मसालों को हमें दो से तीन मिनट तक तवे पे रोस्ट करना है। तो गैस का फ्लेम मैंने ऑन कर दिया है, इस पर मैंने तवा चढ़ा दिया है। इस पर दो से तीन मिनट तक चला चला के इसे रोस्ट करना है। मसालों से अच्छी खुशबू आने लगेगी, तब हम इसको नीचे उतारेंगे। यहाँ पर चला चला कर मैं इसको अच्छे से रोस्ट करूँगी। अचार के मसालों को रोस्ट करना थोड़ा सा ज़रूरी होता है ताकि इसमें जो मॉइस्चर हो वो निकल जाए। उसके बाद ठंडा करके फिर इसे पीस लेना होता है। आप एक साथ ज़्यादा अचार के भी मसाले को पीस सकते हैं। आधा केजी के हिसाब से मैंने बताया है, अगर आपको ज़्यादा बनाना हो तो मसाले की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर लगभग मसाला मेरा तैयार हो रहा है भुन के, इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। अब हम इसको नीचे उतार के ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर मसाले को मैंने नीचे उतार दिया है और ये ठंडा हो गया है। अब हम इसको दरदरा पीस लेते हैं मिक्सी जार में। मसालों को दरदरा ही पीसिए, अचार के मसाले दरदरे होते हैं तो ज़्यादा अच्छा स्वाद अचार में लाते हैं, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। कश्मीरी लाल मिर्च है, ये कलर के लिए यूज़ होता है, बाकी टेस्ट के लिए तीखापन लाने के लिए मैंने पाँच इसमें लाल मिर्च डाला है। कश्मीरी लाल मिर्च जानने से अचार का कलर बहुत सुंदर आता है, तो इसको एक साथ पीस लिया है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छा मसाला बनके तैयार हुआ है। ये आधा के जी अचार के लिए मसाला बना है और इसी में हम नमक दोनों तरह का ऐड कर लेंगे। उसके बाद देख लेते हैं कि हमारा आम का अचार, कटहल का अचार सूखा है कि नहीं। तो यहाँ पर कटहल और आम दोनों सूख गया है, पाँच घंटे हो गए हैं। इसको ज़्यादा सुखाने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि कटहल को हम भाप दे के पकाते हैं, पानी में नहीं पकाते हैं। तो अब चलते हैं, मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है। यहाँ पर मैंने एक कटोरी भर के तेल डाला है। अब इसमें ये हींग और कलौंजी डाल देंगे। तेल को थोड़ा सा ठंडा करना है गर्म करने के बाद, फिर उसमें सारे मसाले और नमक ऐड कर दिया है मैंने। अब इसमें थोड़ी देर के लिए ऐसे चलाना है मसालों को, क्योंकि हल्का सा तेल हमारा गुनगुना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपना कटहल। तो अब कटहल ऐड करके अच्छे से मिक्स कर देना है। आप परात वगैरह में भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मेरा अचार कम बनाना था मुझे, इसलिए मैंने कढ़ाई में ही डाल दिया है। अगर ज़्यादा अचार बनाना हो तो बड़े बर्तन की ज़रूरत पड़ती है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखने में बहुत अच्छा लग रहा था, उतना अच्छा कैमरे में आया नहीं है। कटहल का अचार खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है और यही सीज़न होता है जिसमें आप अच्छे से अच्छा कटहल का अचार बना सकते हैं और 1 साल से 5 साल तक इसको स्टोर कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। मैंने कटहल का अचार दूसरी बार बनाया था, मेरा बहुत ही अच्छा अचार बना था। तो अब हम इसको जार में डालते हैं। मैंने यहाँ पर शीशे का जार यूज़ किया है। जार को अच्छे से साफ़ करके सुखा के ही अचार रखना है। ये अचार 1 साल से 5 साल तक आप स्टोर करके रख सकते हैं। एक हफ्ते तक इसे धूप में रखना है और 1-2 दिन पर आप इसे स्पून की मदद से चलाते रहिए ताकि हर तरफ अच्छे से धूप से अचार पक जाए। उसके बाद ये अचार खाने में यूज़ करिए। ये अचार खाने में बहुत टेस्टी होता है। इस समय कटहल का सीज़न चल रहा है, आम भी है, तो कटहल का अचार आप बनाइए, खाइए, अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर करिए और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए कि मेरा ये अचार का रेसिपी आपको कैसा लगा। तो यहाँ पर मैंने इसे छोटे से जार में रख के आपको दिखाया है। आप अचार जब भी कोई नया अचार बनाइए उसे बड़े डब्बे में रखिए ताकि उसमें जगह रहे और उसको अच्छे से आप चला सकें। तो यहाँ पर ये मेरा कटहल का अचार बनकर तैयार हो गया है और इसे मैंने शीशे के जार में रख दिया है। पहले लोग अचार को मिट्टी के बर्तन में रखते थे, उसका भी बहुत अच्छा स्वाद आता था। तो यहाँ पर ये अचार बनकर तैयार हो गया है और यहाँ पर मैं अपनी वीडियो का एंड करती हूँ। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।